दोस्तों यदि आपके पास में Facebook group है तो दोस्तों वहां पर आपके कोई रेस्ट्रिक्शन आया हुआ है या कोई वार्निंग आई हुई है। दोस्तों आपको पता है Facebook पर वार्निंग आती है, यानी कि हम Facebook पर कोई ऐसी पोस्ट कर देते हैं या फिर हम कोई ऐसी पोस्ट अप्रूव्ड कर देते हैं जो मिसलीडिंग हो, फिशिंग हो, हेट स्पीच वाली हो, किसी ने गाली गलौज की हो या कोई भी तरह का उसमें लफड़ा हो, तो ऐसी पोस्ट यदि हम अप्रूव कर देते हैं या फिर हम खुद पोस्ट कर देते हैं तो हमारे वार्निंग आ जाती है दोस्तों। तो वार्निंग वार्निंग आने का मतलब है कि यदि दो तीन वार्निंग और आ गई तो हमारा Facebook group रेस्ट्रिक्ट हो जाता है वहाँ पे। और फिर हम उसको कैसे हटा सकते हैं ये मैं इस video में आपको बताने वाला हूँ कि आप Facebook group को में जो रेस्ट्रिक्शन आया हुआ है उसको कैसे हटा सकते हैं। Facebook पे भी आ जाता है, Facebook प्रोफाइल पे, लेकिन मैं Facebook group के बारे में बताने वाला हूँ। बहुत ही आसानी से, बहुत सिंपल है दोस्तों। आप video को एंड तक देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। यदि आपने स्किप कर दिया तो आपको समझ में नहीं आएगा। एंड तक देखिएगा आप video को। मैं अभी आपको बताऊंगा, मेरे भी मेरा खुद का पर्सनल Facebook group है दोस्तों, तीन ग्रुप है मेरे पास में, जिसमें से एक ग्रुप में दोस्तों वहां पे वार्निंग आई हुई है, यानी कि यदि एक दो वार्निंग और आ गई तो मेरा Facebook group रेस्ट्रिक्ट हो जाएगा वहां पे। तो उसको आप फिर कैसे हटाएंगे इस video में आपको पूरा ए टू जेड तक आपको सीखने को मिलेगा, तो ध्यान से देखिएगा दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा यार, और video को लाइक करके कमेंट बॉक्स में Facebook लिख दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों करते हैं video स्टार्ट।
तो दोस्तों आप Facebook पे जाएंगे, अपना Facebook अकाउंट लॉगिन कर लीजिएगा दोस्तों। जब आप लॉगिन कर लेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे ये मेरा Facebook अकाउंट है दोस्तों, Manmohan Singh नाम से मेरी आईडी है, तो आप मुझे यहाँ पे फॉलो कर लीजिएगा। यहाँ पे आप देखेंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये यूज़र नेम है एम एस जादौन जीरो सेवन, आप इसको सर्च कर लीजिएगा, आपको आईडी मिल जाएगी, तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। अब दोस्तों Facebook group का रेस्ट्रिक्शन कैसे हटाना है पहले मैं आपको बता दिखा देता हूँ। Facebook group में जो वार्निंग आई हुई है तो आप यहाँ पे देखेंगे, हम Facebook group में जाएंगे। दोस्तों मेरे तीन ग्रुप हैं, एक ये करणी सेना, एक राजपूत और एक इंग्लिश में राजपूत। तो मेरे ये बीच वाले राजपूत में इसमें यहाँ पे वार्निंग आई हुई है। तो दोस्तों यहाँ पे क्या करना है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इस तरीके से, यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लिया इसका ग्रुप का। अब यहाँ पे ये स्क्रीनशॉट ले लिया। अब इसके बाद में यहाँ पे ये ऑप्शन दिख रहा है, ये वेज, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे आपको यहाँ पे पेंडिंग पोस्ट वगैरह दिखाई देगी। नीचे आप क्लिक कीजिएगा ग्रुप क्वालिटी, तो हम इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आप देखेंगे ग्रुप हैज सम इश्यूज। तो दोस्तों यहाँ पे देखेंगे मैंने एडमिन बना रखा था इनको, तो इन्होंने पोस्ट अप्रूव की, तो यहाँ पर टेक डाउन हो चुकी है। अब ये क्यों हुई है? हेट स्पीच के कारण। और यहाँ पे ये मैंने मेरे से गलती से हुई थी दोस्तों, ये मैंने जानबूझ के नहीं की, मुझे तो पता भी नहीं है मेरे, मेरे से अप्रूव कब हो गई। तो यहाँ पे ये किस लिए हुई है, यहाँ पे आप देखेंगे वॉयलेंस एंड इंसाइटमेंट, तो इसके कारण यहाँ पे ये जो मेरी ये पोस्ट है ये अप्रूव हो चुकी है और इस कारण ये यहाँ पर टेक डाउन हो चुकी है, ये रीजन के कारण, वॉयलेंस एंड इंसाइटमेंट के कारण। अब दोस्तों इसको कैसे हटाएंगे, तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से इसका भी स्क्रीनशॉट हम ले लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लिया। स्क्रीनशॉट लेने के बाद में दोस्तों अब हम क्या करेंगे, बैक में आ जाएंगे। बैक में आ गए। अब यहाँ पे आपको आपकी प्रोफाइल दिखेगी, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में नीचे जाना है। नीचे जाओगे तो यहाँ पे हेल्प एंड सपोर्ट का ऑप्शन दिखेगा, हम इस पे क्लिक करते हैं। इसके बाद में यहाँ पे रिपोर्ट ए प्रॉब्लम का ऑप्शन दिखेगा, इस पे आप क्लिक कीजिए और यहाँ पर रिपोर्ट प्रॉब्लम पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे जब आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है इंक्लूड इन रिपोर्ट, तो हम यहाँ पे इस पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको ये टैब दिखाई देंगे, ये इतने फीचर दिखाई देंगे। आपको किस चीज़ से प्रॉब्लम है, कैमरे से, इवेंट से, फीड से, गेम और ऐप से, या आपकी प्रोफाइल से, या पेज से। Facebook पेज भी होता है ना, तो पेज में भी ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है। तो यहाँ पे आप देखेंगे प्रोफाइल में यदि रेस्ट्रिक्शन आया तो वहाँ पे आप हटा सकते हैं प्रोफाइल पे क्लिक करके। अब हमारे आया है ग्रुप में, तो हम यहाँ पे ग्रुप देख लेते हैं। ये रहा दोस्तों ग्रुप, कहाँ गया, ये रहा ग्रुप्स। तो हम ग्रुप्स पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक किया, इस पे क्लिक करने के बाद में इसको तो हम यहाँ से हटा देंगे, इसको हम ऐसे हटा देते हैं। अब यहाँ पे आपको ऐड इमेज पे क्लिक करना है। जो हमने स्क्रीनशॉट लिए थे दोस्तों, वो स्क्रीनशॉट यहाँ पे आपको इस पे क्लिक करना है, फिर वापस से ऐड इमेज पे क्लिक करना है और फिर इस पे क्लिक कर देना है।
दहलीज पे मेरे दिल की जो रखे हैं तूने कदम।
अब यहाँ पे हमने क्लिक कर दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है डिस्क्राइब द इश्यूज, तो हम इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो आपको यहाँ पे लिख देनी है। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कैसे लिखनी है, फॉर्मेट आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वो आप वहाँ पे डाल दीजिएगा। आपको ग्रुप की जो लिंक है वो आपको डालनी है। और दोस्तों यहाँ पे मैं फॉर्मेट डाल दूंगा, तो उस फॉर्मेट को वहाँ पे देख के आप यहाँ पे लिख दीजिएगा। और दोस्तों फिर उसके बाद में लिखने के बाद यहाँ पे सेंड कर दीजिएगा। आपकी जो भी समस्या होगी उसका सॉल्यूशन दोस्तों यहाँ पे Facebook आपको सेंड कर देगा, आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा, जो भी प्रॉब्लम होगी तो वो सॉल्व हो जाएगी दोस्तों। दोस्तों यही तरीका है यहाँ पे, यहाँ पे रेस्ट्रिक्शन हटाने का या Facebook group की वार्निंग्स को रिमूव करने का, यही तरीका है। तो इससे अच्छा तरीका और कोई नहीं है। तो या तो आप यहाँ पे ये ऐसे रिपोर्ट कीजिए या फिर आप वेट कीजिए वहाँ पे उनको रेस्ट्रिक्शन को हटने का, वार्निंग्स को हटने का। ये मेरे हिसाब से तीन महीने तक रहती है ये वार्निंग भी, तो ये तीन महीने बाद में ये हट जाती है। क्योंकि मेरे पास में पहले दूसरे ग्रुप में आई होती, आई हुई थी वार्निंग्स, तो वो हट चुकी थी दोस्तों। तो आप इस तरीके से Facebook group se Restrictions हटा सकते हैं।